जय हिंद फ्रेंड्स, मैं शिव आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हम लोगों ने शिक्षा मनोविज्ञान के पूरे कॉन्सेप्ट को जाना और ये जाना कि किस, किस मनोवैज्ञानिक ने क्या कॉन्सेप्ट दिए हैं, शिक्षा के अर्थ को जाना, इसके साथ ही अधिगम के अर्थ को जाना, बुद्धि के अर्थ को जाना, इन सभी कॉन्सेप्ट को जो है हम लोगों ने काफ़ी सरलता से समझा। और जितने कॉन्सेप्टों को हम लोगों ने समझा उसी कॉन्सेप्ट पर आधारित जो है यह क्वेश्चन है। जैसा कि आप और ये प्रश्नोत्तरी श्रृंखला इसमें है शामिल शिक्षा मनोविज्ञान में। जैसा कि आप लोगों को पता है कि CTET की जो एग्ज़ाम है उसकी तारीख तय कर दी गई है और 31 जनवरी 2021 को जो है CTET की परीक्षा है। तो परीक्षा को परीक्षा को ध्यान में रखते हुए उस लिहाज से यह वीडियो बनाया गया है। हमें आशा है कि ये वीडियो आपको आने वाली CTET के एग्जाम में काफ़ी मददगार साबित होंगी। तो चलिए बिना समय के बाद शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। है कि मनोविज्ञान के संबंध में जो है मैकडूगल की परिभाषा क्या है। तो क्या मनोविज्ञान के समय में मैकडूगल की परिभाषा मनोविज्ञान आचरण तथा व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है, या ऑप्शन बी किसी व्यक्ति के जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक के अधिगम अनुभवों का वर्णन तथा धारणा ही मनोविज्ञान है, या ऑप्शन सी मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, या ऑप्शन डी मुझे बच्चा दो और बताओ कि उसे क्या बनाऊँ, इंजीनियर, डॉक्टर या यन, ये सब जो है मनोविज्ञान के संबंध में मैकडूगल की परिभाषा है। तो मित्रों इसका एग्जैक्ट आंसर जो है ये है, यानी मनोविज्ञान आचरण तथा व्यवहार का जो है यथार्थ विज्ञान है, ये जो है मनोविज्ञान से संबंधित मैकडूगल की परिभाषा है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, और क्वेश्चन नंबर टू ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से गेस्टाल्टवाद का जन्मदाता किसे कहा जाता है। तो क्या कोहलर को कहा जाता है, कोफा को कहा जाता है, या ब्राउन को कहा जाता है, या मैक्स वाइमर को कहा जाता है। तो मैक्स वर्दाइमर को जो है ये गेस्टाल्टवाद का जन्मदाता कहा जाता है। तो किसे कहा जाता है मित्रों? मैक्स वर्टाइटर को। तो ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पावलक के पावलाव के सिद्धांत को कंप्यूटर स्टिमुलेशन द्वारा कौन सी मशीन बताती है? पावलोव के सिद्धांत को कंप्यूटर स्टिमुलेशन द्वारा कौन सी मशीन बताती है? ये तीसरा क्वेश्चन है। ऑप्शन है जेम्स ड्रेवर, ट्रो, लिंग्रेन या जेम स्टीफन। तो पावलन के अनुसार जो है इसमें तो पावलन के सिद्धांत को है जो मित्रों कंप्यूटर मशीन द्वारा ट्रो बताती है। तो इसका आंसर जो है बी होगा, ये यहाँ पे ध्यान रखना है।
माफ कीजिएगा मित्रों, ये दूसरे क्वेश्चन का आंसर था। पावलन के अनुसार जो है कंप्यूटर स्टिमुलेशन जो मशीन बताती है तो उस मशीन का जो है ना कोफा मशीन नाम है, ना स्टिमुलेशन मशीन नाम है, ना उपरोक्त में से कोई, उसका नाम है होफमैन मशीन। उसका क्या नाम है? होफमैन मशीन। तो इसका एग्जैक्ट आंसर जो है ये होगा। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, और क्वेश्चन नंबर फोर ये कह रहा है कि शिक्षा मनोविज्ञान जो है व्यक्ति के जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक सीखने के अनुभवों का वर्णन तथा व्याख्या करता है। शिक्षा मनोविज्ञान व्यक्ति व्यक्ति के जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक के सीखने के अनुभव का वर्णन तथा व्याख्या करता है। यह जो कथन दिया ये किस मनोवैज्ञानिक है? तो यह जो कथन है जो मित्रों ये क्रो एंड क्रो का है, क्लिफोर्ड, स्किनर और ब्राउन का नहीं है। यह जो कथन है वो क्रो एंड क्रो का है। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, और क्वेश्चन नंबर फाइव ये कह रहा है कि शिक्षा के द्वारा मानव व्यवहार में परिवर्तन किया जाता है तथा मानव व्यवहार का अध्ययन ही मनोविज्ञ मनोविज्ञान है। शिक्षा के द्वारा मानव व्यवहार में परिवर्तन किया जाता है तथा मानव व्यवहार का अध्ययन ही मनोविज्ञान है। यह कथन किस मनोवैज्ञानिक का है? तो यह कथन जो है ब्राउन का है। ब्राउन ने बताया कि शिक्षा के द्वारा मानव व्यवहार में परिवर्तन किया जाता है तथा मानव व्यवहार का अध्ययन ही मनोविज्ञान कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, और क्वेश्चन नंबर सिक्स ये कह रहा है कि मानव व्यवहार एवं अनुभव से संबंधित निष्कर्षों का क्षेत्र के शिक्षा के क्षेत्र में प्रयोग शिक्षा मनोविज्ञान कहलाता है। यह कथन किस मनोवैज्ञानिक का है? मानव व्यवहार एवं अनुभव से संबंधित निष्कर्षों का शिक्षा के क्षेत्र में प्रयोग शिक्षा मनोविज्ञान कहलाता है। यह कथन जो है स्किनर महोदय महोदय ने दिया। किसने दिया? स्किनर महोदय ने। तो स्किनर महोदय ने बताया कि मानव व्यवहार एवं अनुभव से संबंधित निष्कर्षों का शिक्षा के क्षेत्र में प्रयोग शिक्षा मनोविज्ञान कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, और क्वेश्चन नंबर सेवन ये कह रहा है कि शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षिक विकास का क्रमिक अध्ययन है। शिक्षा मनोविज्ञान जो है वो शैक्षिक विकास का क्रमिक अध्ययन है। तो यह कथन जो है किस मनोवैज्ञानिक का है? तो शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षिक विकास का क्रमिक अध्ययन है, यह कथन बताया है जे एम स्टीफन ने। तो इसे ध्यान रखना है, जे एम स्टीफन ने बताया कि शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षिक विकास का क्रमिक अध्ययन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, और क्वेश्चन नंबर एट ये कह रहा है कि शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षिक परिस्थितियों के मनोविज्ञान पक्षों का अध्ययन है। शिक्षा मनोविज्ञान जो है शैक्षिक परिस्थितियों के मनोविज्ञान का अध्ययन है। तो ये बात जो है कि इस मनोवैज्ञानिक बताया है कि शिक्षा मनोविज्ञान जो है शैक्षिक परिस्थितियों के मनोविज्ञान पक्षों का अध्ययन है। ये बात जो है मित्रों ट्रो ने बताया है। किसने बताया है? ट्रो। तो इसका एग्जैक्ट आंसर जो है बी होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, और अगला क्वेश्चन है question number nine. Question number nine ये कह रहा है कि शिक्षा की प्रक्रिया पूर्णता मनोविज्ञान की कृपा पर निर्भर है। शिक्षा की प्रक्रिया पूर्णता मनोविज्ञान की कृपा पर निर्भर है। यह कथन किस मनोवैज्ञानिक का है? तो शिक्षा की प्रक्रिया पूर्णता मनोविज्ञान की कृपा पर निर्भर है, यह बात बताया था बी एन झा ने। किसने बताया? बी एन झा ने। तो आपको ध्यान रखना है कि शिक्षा की प्रक्रिया पूर्णता मनोविज्ञान की कृपा पर निर्भर है, यह कथन जो है जिस मनोवैज्ञानिक दिया उनका नाम है बी एन झा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों क्वेश्चन नंबर दस और क्वेश्चन नंबर दस ये करा है कि शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षिक परिवेश में व्यक्ति के विकास का व्यवस्थित अध्ययन है। शिक्षा मनोविज्ञान जो है शैक्षिक परिवेश में व्यक्ति के विकास का व्यवस्थित अध्ययन है। तो यह कथन जो है किस मनोवैज्ञानिक का है? तो शिक्षा मनोविज्ञान जो है शैक्षिक परिवेश में व्यक्ति के विकास का व्यवस्थित अध्ययन है, ये बताया एस एस चौहान ने। किसने बताया? ये एस एस चौहान ने बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन और क्वेश्चन नंबर इलेवन ये करा है कि शिक्षा मनोविज्ञान की औपचारिक आधारशिला कब रखी गई? तो शिक्षा मनोविज्ञान की औपचारिक आधारशिला जो है मित्रों ये अठारह सौ नवासी में रखी गई। तो ध्यान रखना है कि अठारह सौ नवासी में जो है शिक्षा मनोविज्ञान की औपचारिक आधारशिला रखी गई और इसी साल जो है जवाहरलाल नेहरू जी का जन्म हुआ था, तो इससे जो है आप इसे ध्यान रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व और निम्नलिखित में से किसके प्रयासों से शिक्षा मनोविज्ञान की औपचारिक आधारशिला जो है सन उन्नीस सौ नवासी में रखी गई? तो ये जो जिनके प्रयास से उन्नीस सौ नवासी में रखी गई वे व्यक्ति थे स्टेनले हॉल और स्टेनले हॉल के प्रयासों से जो है शिक्षा मनोविज्ञान की औपचारिक आधारशिला सन उन्नीस सौ नवासी में रखी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन और क्वेश्चन नंबर तेरह ये कह रहा है फ्रेंड्स कि शिक्षा मनुष्य की क्षमताओं का स्वाभाविक प्रगतिशील तथा विरोधहीन विकास है। शिक्षा जो है मनुष्य की क्षमताओं का स्वाभाविक प्रगतिशील तथा विरोधहीन विकास है। यह परिभाषा किस मनोवैज्ञानिक ने दी? तो यह परिभाषा जो जिस मनोवैज्ञानिक ने दी उनका नाम है पेस्टालॉजी। पेस्टालॉजी ने बताया कि शिक्षा मनुष्य की क्षमताओं का स्वाभाविक प्रगतिशील तथा विरोधहीन जो है विकास है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है मित्रों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन और क्वेश्चन नंबर फोर्टीन यह कह रहा है कि शिक्षा मनुष्य की क्षमताओं का विकास है और जिसकी सहायता से वह अपने वातावरण पर नियंत्रण करता हुआ अपने संभावित उन्नति को प्राप्त कर सकता है। शिक्षा मनुष्य की क्षमताओं का विकास है और जिनकी सहायता से वह अपने वातावरण पर कंट्रोल करते हुए अपनी संभावित उन्नति को प्राप्त कर सकता है। यह परिभाषा किस शिक्षा शास्त्री का है? तो यह परिभाषा जो है जॉन डीवी का है। ये बात किसने बताया? जॉन डीवी ने बताया। जॉन डीवी ने क्या बताया? तो जॉन डीवी ने बताया कि शिक्षा मनुष्य की क्षमताओं का विकास है और जिनके सहायता से एक अपने वातावरण पर नियंत्रण करता हुआ अपनी संभावित उन्नति को वह प्राप्त कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन ये कह रहा है कि शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य शैक्षिक परिस्थिति के मूल्य एवं कुशलता में योगदान होता है। शिक्षा मनोविज्ञान का ऑब्जेक्टिव जो होता है वो शैक्षिक परिस्थिति के मूल्य एवं कुशलता में योगदान होता है। यह परिभाषा किस शिक्षा शास्त्री का है? तो यह जो है स्किनर महोदय ने बताया है। क्या कौन बताया? स्किनर महोदय ने कि शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य शैक्षिक परिस्थिति के मूल्य एवं कुशलता में योगदान देना है। ये बात स्किनर महोदय ने बताया है। अन्य चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन और क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन ये कह रहा है फ्रेंड कि शिक्षा मनोविज्ञान वह विज्ञान है जिसमें छात्र शिक्षण तथा अध्यापन का क्रमबद्ध अध्ययन किया जाता है, जिसमें छात्र शिक्षण तथा अध्यापन का क्रमबद्ध अध्ययन किया जाता है। तो यह परिभाषा किस शिक्षा शास्त्री का है? तो ये जो है जॉन एफ ट्रेवर्स ने बताया है।
जॉन एफ ट्रेवर्स ने बताया है कि शिक्षा मनोविज्ञान वह विज्ञान है जिसमें छात्र शिक्षण तथा अध्यापन का क्रमबद्ध अध्ययन किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन। ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से व्यवहारवाद के प्रतिपादक कौन है? तो व्यवहारवाद के प्रतिपादक जो है वाटसन है। कौन है? वाटसन। वाटसन जो है व्यवहारवाद के प्रतिपादक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर एटीन और क्वेश्चन नंबर एटीन कह रहा है कि निम्नलिखित में से साहचर्यवाद के प्रतिपादक, तो साहचर्यवाद के जो प्रतिपादक है उनका नाम है जॉन लॉक। क्या नाम है उनका? जॉन लॉक। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है कि साहचर्यवाद के प्रतिपादक जो है जॉन लॉक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन और क्वेश्चन नंबर नाइनटीन ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से प्रेरक संप्रदाय के प्रतिपादक कौन है? तो प्रेरक संप्रदाय के प्रतिपादक जो है मित्रों मैकडोनल्ड है। मैकडोनल्ड जो है ये मैकडूगल जो है बात करें तो ये जो है प्रेरक संप्रदाय के प्रतिपादक है। तो ये जो है परीक्षा के लिहाज से आपको ध्यान रखना है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी यह कह रहा है कि निम्नलिखित में से विश्लेषणात्मक संप्रदाय के प्रतिपादक हैं। तो विश्लेषणात्मक संप्रदाय के जो प्रतिपादक है वो है सिगमंड फ्रायड। सिगमंड फ्रायड जो है वो मनोविश्लेषणात्मक मनोविश्लेषणात्मक संप्रदाय के प्रतिपादक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी वन। ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन क्षेत्र हैं। तो शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन क्षेत्र जो है बालकों के वंशानुक्रम एवं वातावरण का अध्ययन, बालक के विकास संबंधी अवस्थाओं का अध्ययन, अधिगम क्रियाओं का अध्ययन, उपरोक्त में से सभी जो है ये <clears throat> शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू और ये, ये क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षा मनोविज्ञान की उपयोगिता नहीं है। है नहीं पूछा जा रहा है, इसमें पूछा जा रहा है नहीं है, तो यहाँ पे ध्यान देना है। तो इसमें जो है शिक्षा, ये जो है शिक्षा मनोविज्ञान की उपयोगिता कौन सी नहीं है। तो शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापक को विद्यार्थियों की विशेषताओं एवं उनके विकास, उनके विकास का ज्ञान प्रदान करता है, ये सही है। शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापक को विद्यार्थियों के व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझाने में सहायता करता है, ये भी सही है। उस, उसके बाद बात करें तो उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो शिक्षा मनोविज्ञान जो है अध्यापक को उचित एवं अध्यापन विधि के चयन में सहायता करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री ये करा है कि निम्नलिखित में से अधिगम को अप्रभावित करने वाले कारक कौन है। तो बुद्धि ये भी प्रभावित करते हैं, परिपक्वता ये भी प्रभावित करते हैं, उत्सुकता ये भी प्रभावित करते हैं, भूख जो है ये अधिगम को अप्रभावित करने वाले कारक है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर ये क्वेश्चन ये करा है कि इक्कीसवीं शताब्दी में मनोविज्ञान का मुख्य आधार क्या तय हुआ। तो इक्कीसवीं शताब्दी में मनोविज्ञान का जो है अध्ययन के मुख्य आधार जो है व्यवहार जो है इसका मनोविज्ञान का आधार तय हुआ।
अगले क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव ये करा है कि निम्नलिखित में से वाटसन मनोविज्ञान की किस अवधारणा को मानने वाले थे? तो वाटसन जो है वो मनोविज्ञान की व्यवहारवाद की अवधारणा को जो है मानने वाले थे, व्यवहारवाद के पक्षधर थे, समर्थक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स और ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि किसी भी बच्चे को उचित वातावरण एवं व्यवहार देकर उसे इच्छित दिशा में मोड़ा जा सकता है। यह परिभाषा किस मनोवैज्ञानिक की परिभाषा से मिलती जुलती है कि किसी भी बच्चे को उचित वातावरण एवं व्यवहार देकर उसे इच्छित दिशा में मोड़ा जा सकता है। तो यह जो है परिभाषा वाटसन की, वाटसन जो मनोवैज्ञानिक थे उनकी परिभाषा से मिलती जुलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन और ये क्वेश्चन ये करें कि निम्नलिखित में से 1912 में किस संप्रदाय का प्रतिपादन हुआ? तो 1912 में जो है गेस्टाल्ट संप्रदाय का जो है प्रतिपादन हुआ। तो 1912 में किस संप्रदाय का प्रतिपादन हुआ? गेस्टाल्ट संप्रदाय का प्रतिपादन हुआ। उसके बाद बात करें अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी एट, ये करा है कि वुडवर्थ के अनुसार अंतःदृष्टि किस प्रकार की दृष्टि होती है? वुडवर्थ के अनुसार अंतर्दृष्टि किस प्रकार की दृष्टि होती है? तो फ्रेंड्स वुडवर्थ के अनुसार जो है अंतर्दृष्टि जो है ये पूर्व दृष्टि होती है, तो ये जो है ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन और क्वेश्चन ये करा है कि निम्नलिखित में से चिंपैंजियों पर प्रयोग किसके द्वारा किया गया? तो चिंपैंजियों पर जो है प्रयोग जो है मनोवैज्ञानिक रूप से जो है चिंपैंजियों पर प्रयोग कोहलर द्वारा किया गया। किसके द्वारा किया गया? कोहलर द्वारा किया गया। अंतिम और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, अगले वीडियो में फिर हम तीस क्वेश्चन लेकर आएंगे। तो कोहलर द्वारा जो है चिंपैंजियों पर किया गया प्रयोग किससे संबंधित है? तो कोहलर द्वारा जो है चिंपैंजियों पर जो प्रयोग किया गया वो सूझ से, अंतर्दृष्टि से और अंतर्दृष्टि सूझ दोनों से, यानी कि उपरोक्त सभी से जो है संबंधित है। तो ये जो है इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था। अगले वीडियो में फिर हम तीस क्वेश्चन को लेकर हाजिर होंगे। इकतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को CTET का एग्जाम है, तो आप प्रैक्टिस करते रहिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।